नरेला ओदगी छुत्र में उस समय हड़कंप मच गया जब फैक्टरी नमबर A171-172 से आज सुबह सुबह जब आग की कॉल मिली तो तुरंत दिल्ली पुलिस को और दिल्ली फायर सर्विस को सुचित किया गया फैक्टरी के जो उपरी फ्लोर है उस पर आग लगी थी आग के लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं लग पाया है आग पर काबू पाने के प्रयास जारी है दिल्ली फायर सर्विस की पंद्रा गाडिया डीएम में की एक गाड़ी और साथ में कैट्स एंबुलेंस की दो गाडिया यहाँ पर पुलिस जो लोकल पुलिस है उसके साथ तैनात की गई है दिल्ली फायर सर्विस के जो जागरू करंचारी है उन्होंने तुरंत पहुंचकर आग पर काबू पाने के परियास शुरू किये ज्यादा जानकारी देने के लिए मारे पास स्टेशन ओफिसर हमें 15 बजे के करीब काल मिली हम तुरंत यहाँ पर गाडिया लेकर आए और हमने देख्या कि दोनों फैक्टियों में आग है तो हमने इसको मेक्सिक्स किया गा जिसमें कम से कम हमारे पास 15-16 गाडियां काम कर रही है और आग अभी कंट्रोल में है कोई हमें नहीं मिली है का क्या है हम जारी है उबारा भी तो जो आग है किस तरी का रensa का का मैं और एक सोबैतर में का काम है तो दोनों को अमने कंट्रोल कर लिया है और भुझा दी जाएगी जल्द लीका डिब गर कर वारे में बात की जाए कितने ही खतरनाक आग को सी कटेगरी आग में इसको करंबिर ना शेक्टर शोडा से यह उपर जो पलास्टिक दाना है फ़लोर पर है और ज्यादा तरह आग को कर लिया है तो जल्दी ही आग को खत्म किया जाएगा फायर सर्विस के तरह से कटेगरी दी जाती है कौकि कौन सी कटेगरी जी आग इसको माना गया है यह मेक 6 की काटागरी थी इसमें 10-15 गाडिया आ जाती ही काम करने के लिए किसी तरह को कैजवल्टी की सुचना भी तक आ अभी हमारे पास कोई कैजवल्ट कोई सुचना नहीं है काम जा रही है बाकि आग लगने के कारणों की जो वजह है वह आग बुझने पर आग के जो काबू पाया जाएगा उसके बादी स्पश्टों पाएगी दिल्ली फायर सर्विस की 10-15 गाडियां यहां पर मोके पर हैं और लगातार आग बुझाने के प विसल्टेस्ट दिल्ली